Hello my dear students, I am your English teacher Mohammad Zameer. Today we'll see page number 40, 47 of your My English book 6. Hello students, हम आज आपकी किताब का पेज नंबर 47 देखेंगे। इस पर क्या है, सबसे पहले हम देखते हैं लर्निंग अबाउट Language। Language के बारे में सीखना है, यानी कि थोड़ा सा ग्रामर हमको यहाँ देखना है। सबसे पहले है वर्ब्स। वर्ब्स कहते हैं फेल को, फेल यानी कोई भी काम। तब वर्ब कैसा होता है, क्या होता है, उसके बारे में हम डिटेल में देखेंगे। सबसे पहले write what the following do. अब यहाँ पे ब्लैंक्स से आपके बुक में भरे हुए नहीं है ये ब्लैंक्स, ये मैंने फिलअप किया है। तो वो कह रहा है कि नीचे जो लोग हैं या जो भी चीज़ें हैं वो क्या करते हैं, वो आगे आपको ब्लैंक में भरना है। मंकीज़ हमने यहाँ पे स्विंग फिलअप किए, turtles, crawl, lions, roar, people, walk, cats, jump, girls and boys play. इस तरीके से हमने यहाँ पे फिलअप किए। ठीक है, अब आगे देखते हैं हम। You may have used words like jump, walk, swim, hunt, roar, purr, play etcetera. आपने jump, walk, swim, hunt, roar, purr, play वगैरह अल्फाज भरे होंगे to complete the above sentences, ऊपर के जुमले मुकम्मल करने के लिए। ठीक है, all these words show action. ये पूरे वर्ड्स में एक्शन दिख रहा है हमको, कुछ ना कुछ हरकत। स्विंग यानी कि झूलना, वॉक चलना, क्रॉल रेंगना, जंप छलांग लगाना, रोर दहाड़ना, प्ले खेलना, ये सब में कोई ना कोई हरकत हमको होती हुई नज़र आ रही है, कोई ना कोई एक्शन हमको इसमें दिख रहा है। Such words are known as verbs. इन अल्फाज को ही वर्ब यानी कि उर्दू में फेल कहते हैं। अब आगे देखते हैं हम। A verb is a word or a group of words that shows action. एक वर्ब कोई वर्ड होता है या ग्रुप ऑफ वर्ड्स, अल्फाजों का ग्रोह होता है, that shows action, जो कोई एक्शन या कोई हरकत दिखाते हैं। फॉर एग्जांपल, मिसाल के तौर पे पोर उंडेलना, मोल्ड पिघलाना, रोल बेलना, प्रेस दबाना और ब्लो या फूंक मारना, इस तरीके से। तो ये पूरे अल्फाज में हरकत हमको नज़र आती है। तो जो भी लफ्ज़ जिससे हमको कोई हरकत होती हुई नज़र आएगी वो क्या कहलाएगा, वर्ब कहलाएगा।
Can you think of some verbs that we use very often? क्या आप कुछ ऐसे वर्ब्स के बारे में सोच सकते हैं या याद कर सकते हैं जो हम आम तौर पर बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं? तो यहाँ पे ये बॉक्सेस जो थे ये फिलअप नहीं है आपके नोटबुक में, आप लोग ये कॉपी कर लीजिए और फिलअप कीजिए। C O M E come, go, give, take, make, bring, cut, join, read, write. ये पूरे क्या है, वर्ब्स है जो हम बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। चलिए वर्ब्स आपको समझ में आ गए। अब आगे बढ़ते हैं। Some verbs tell us what is happening और हैज़ हैपन्ड और विल हैपन एटसेट्रा। कुछ वर्ब हमको ये बताते हैं कि क्या हो रहा है, क्या हो चुका है और क्या होने वाला है। Even when there is no one to do it, हालांकि उसमें कोई भी करने वाला हमको नज़र नहीं आता। फॉर एग्जांपल, मिसाल के तौर पे इट रेन्ड, बारिश हुई, इसमें काम करने वाला हमको नज़र आ रहा है कि शख्स नहीं नज़र आ रहा है, फिर भी इसमें वर्ब है। इट बिकेम डार्क, अंधेरा हो गया, इसमें भी कोई काम करने वाला सब्जेक्ट हमको यहाँ पर नज़र नहीं आ रहा कोई भी शख्स, लेकिन फिर भी इसमें वर्ब हमको नज़र आ रहा है। Some verb describe a state. For example, कुछ वर्ब जो है कैफियत ज़ाहिर करते हैं। कुछ वर्ब हालांकि उसमें काम हमको होता हुआ नज़र नहीं आता, लेकिन फिर भी वो वर्ब है जो कि कैफियत हमको दिखाता है। जैसा कि शी वाज टायर्ड, वो थकी हुई थी। ही इज़ हैप्पी, वो खुश है। The rabbit has red eyes, rabbit के क्या होते हैं, रेड आइज होते हैं। तो ये वाज, इज, हैज़ यहाँ पर हमको क्या दिखा रहे हैं, कैफियत दिखा रहे हैं, स्टेट दिखा रहे हैं कि वो थका हुआ था, वो ये थक, थकी हुई थी, वो थका वो खुश था और रैबिट के लाल आंखें होते हैं। इस तरीके से चलिए आगे चलते हैं। A sentence usually contains one or more verbs. एक जुमले में एक या एक से ज़ायद वर्ब आमतौर पर होते हैं। A sentence with a verb expresses a complete thought or idea. Sentence में वर्ब होता है तो हमको पूरा कंप्लीट आइडिया या पूरा जुमला मुकम्मल होता है, समझ में हमको आता है। अगर उसमें वर्ब नहीं रहा तो वो जुमला हमको सही या मुकम्मल जुमला नज़र नहीं आता। Now try to make complete sentences in English और इन योर मदर टंग। अब अपनी मादरी ज़ुबान में या अंग्रेज़ी में कुछ जुमले, मुकम्मल जुमले बनाने की कोशिश कीजिए। What do you find, आपको क्या नज़र आता है वो देखिए। इसके बाद read any paragraph from the passage, किताब में से कोई भी एक पैराग्राफ पढ़िए। Can you find any sentence with a verb, क्या आपको कोई वर्ब के साथ कोई सेंटेंस इसमें नज़र आता है, देखिए। तो इस तरीके से हमने वर्ब का ये पेज नंबर 47 आपका देख लिए। अब आगे का हम कल देखेंगे। Thank you very much.